नमस्कार दोस्तों मेरा नाम विजयपाल है आप मेरे पहले भी कई वीडियो देख चुके हैं आज का मेरा वीडियो है गर में यूज ओने वाले एक्स्टेंशन बोर्ड के बारे में हैं इसमें दो सोकिट और दो स्विच लगे वे हैं और इसकी साइज है साथ गुना च्यार क और इलेक्ट्रिक बासा में इसको बोलते हैं दो प्लस दो मतलब दो सोकिट और दो स्विच का बोर्ड है आज मैं आपको इसको पूरा कंप्लेट करके दिखा रहा हूँ कि इसके कनेक्शन किस तरह से होते हैं वीडियो लंबा ना हो इसके लिए मैंने पहले से इंडाल रख इसमीं पूर मैंने डाल लकेआगे हैं अभी मैं आपको इसकी बैक साइड दिकाता हूँ मैंने एक एक वाइर पहले इसको जो पICES का वाइर सिख से डलता है वो डाल दिया है पहले और अभी इसका ta है सिसका दूस्रे मायर आपको कंणेक्ट करके दिखाता हूं और जिन भायों ने मेरा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है उन्से मेरा निवेदन है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि कोई भी नोटिफेकेशन और नए वीडियो आए तो बिना किसी विलम के आप उसे देख सके हैं कि दोनों सुचों के फेश वाले पॉइंट पे जो पॉल बोलते हैं उनके मैंने यह वायर लगा लिया और अभी नुटिल का वायर वोड लगा देता हूं पहले पिन के नुटिल वाले शीरे में कस देते हैं और दूसरे पिन के भी नुटिल वाले शीरे को आपस में मिला देते हैं यह नुटिल का वायर पहले के नुटिल में और दूसरे के नुटिल में दूनों में हो गया और यह फेस वाला पहले के स्विच के पॉल में और तो नूटल वाड़ी इस दोनों पॉइंटों में आ जाएगी और फेस वाड़ी इस यहां कि जैसे आपन स्विच को प्रेस करते हैं तो इसमें एक पती लगी हुई होती है वह आपस में सोट हो जाती है और इस वाड़े में आ जाती है इदर नूटल और फेस दोनों आ जाती ह अब बल्ब आफ। जना दैए अब मैं इसमें आपको लाइट लगा कि दिखाता हूं कि यहे पहले से मैंने एक बलब ख़ा हम और यह इसमें आई रहे हैं अभी यह अब बलब जन घएया है अभी मैं इस बोर्ड में यह लगाशें कि दिक्ष लेखिद लिग और जशे उनके यह बलब देखो यह बलब जल गया इस तरह से यह कंप्लेट हो गया एक बोर्ड जिसमें दो सोकेट दो स्विच लगए हैं अभी मैं आपको दूसरा बोर्ड दिखा रहा हूं उसमें एक ओल्डर यह इसका स्विच होगा और यह एक स्विच अक्स्ट्रा जिस स्विच से जोड रखा है यह ओल्ड रोक का जोड रखा है और यह अब एक वाइड लेता है उसका इतना मैंने से पहले पहले से छील रखा है और तीनों पॉइंटों को स्विच वाले शीरूं को आपस में मिला देता हूं मैंने तीनों स्विचों के एक एक पॉइंट को आपस में मिला दिया है इससे हैं इसमें करन्ट पूंच आएगा तीनों स्विचों के पॉल पर और यह बलेक वायर जो की नुक्टल के लिए यूज करूंगा और अभी यह एक अक्सट्रा बलब एक के लिए जो अक्सट्रा ओल्डर वो और मैं इस से एंक हॉनेक्ट कर देता हूं यह एक्स्ट्रा ओल्डर हो गया यह नूटल वाला सीरा है जो तिनों का एक साथ में वो जाए होगा कि अब ओल्डर में अभी मैंने नूटल का डाला नहीं है तो वो नूटल वाला तार अब डाल देता हूं है कि यह तीन उतार एक साथ में कनेक्ट करके अब फाइप पिन शोकेट के नूटल वाले पिन में डाल देते हैं कि अब यह दोनों तार हो गए इस होल्डर वाले अक्ष्टा जो ओल्डर लगाया था उसमें और यह नूटल के हो गए हैं और यह फेश वाला हो गया अभी दो तार वसकें जिसमें हम अभी लाइट देते हैं और इसको ओफ करने पर यह यह वाला स्विच है इस ओल्डर का अक्ष्टा गा जो ओन के दो लाइट आ गई और यह इसका है अभी इसमें आपको एलेडी बलब लगा कि दिखा देता हूं यह ओफ किया तो ओफ हो गया अभी चलो गया तो आप इस तरह से अपने घर पे यह बोल्ड बना सकते हैं इसी तरह से फिटिंग का कारी होता है इसमें चाहिए तो इस ओल्डर की जगए अपन भी यूज कर सकते हैं आज का मेरा इतना ही वीडियो था जिसमें मैंने आपको यह दो बोल्डों के बारे में बताया नमस्कार मेरा चैनल कैसा लगा आपको और मेर मेरे द्वारा दीगी इसूज नहीं कैसे लगी इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट भी कर सकते हैं जय हिंद जय बाद